आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अभी हमारी त्यारी के क्रम में हमारी प्रैक्टिस के क्रम में हम जो टेस्स लगाने वाले यह यूपेसी के लिए टेस्ट है ऑल्दो जो लोग PCS के एक्जाम भी देने वाले वह भी अपनी इत्यारी की बैतरी के लिए स्ट्रेस को लगा सकते हैं देखिए आप में लगों से एक में चीज तो एक्सपेक्ट करें सकता हूं कि मैं उम्मीद करता हूं आप लोग ब्रैंड के पीछे नहीं बागें जरूरी नहीं कि किसी कोई ब्रैंड का कोई लोगो दिया था सारी चीजन उसके बारें मैंने आपको बताई दी थी तो यह हम जो है पचास-पचास कोईशन का अपना UPSC के लिए टेस्स हैं उनको उठा रहे हैं और उनको धीरे-दीरे करके तो उसी कठी में यह हमारा यह कोई बहरत कर भारत के संदर में हल्भी हो और क्यूई यह सब्द किसे संबन देते हैं यान पर पूच्छा राहा है हल्भी हो और क्यूई यह किन- wants दे het और यह जंजातिये भासा हैं तो अगर इसके यूज की बात करें तो मौक्य रूप से जो मौक्य बासा की रूप में हम इसका यूज करते हैं लेकिन जो हम देखते हैं विशेश रूप से व्यापार के लिए और कुछ हल भी बोलने वाले अपनी जो भाषा पढ़ और लिख सकते हैं ठीक है हो की बात करें तो हो है ये भी एक जो ट्रैबल लेंग्वेज है और इसकी बात करें तो ये वारंग चिती लिपी में इसको लिखा जाता है और ये हो लेंग्वेज है ओडिशा और जारकंड में रहने वाले लोगों के द्वारा इसको बोला जाता है ठीक है तो अगला हम देखेंगे यहां पर है कुई के बात करें तो ये एक साउथ इस्ट द्रविड बासा है द्रविड यानिकी ताउथ इंडिया में बोले जाने व यहां देख लिया कि यह जितने भी कीवर्ड दिये गया थे यह जो है ट्रैबल लेंग्वेज से सम्बंदित होते हैं ठीक है चलिए हम आगे दूसरे कोशन की और मूव करेंगे दूसरे कोशन पर मूव करने से पहले में थोड़ा सा आपको इसको सही से लगा लेता हूँ च चार ओप्शन से हमारे सामने इन ओप्शन को देख लेंगे दूसरे इस स्टेटमेंट में अगर पहला ओप्शन देखें तो एस्टीज के समद में बताना है पहला संसद ही कानून के माद्यम से समदायों को जोड़ कर या हटा कर अनुसूचित जन जातियों की सूचि में सं जो संसदन करने का राइट केवल संसद को है ठीक है पहला हो जाएगा हमारा सही दूसर नवीनता जन संक्या गठकर कोल जंसंक्या का 7% से भी कम रह गया तो बहुत दूसरे स्टेटमेंट में अगर आप यह ना देखें कि डेटा दिया गया है तो दूसरे स्टेटमेंट सही ही होगा यह दूसरा statement है हमारा गलत ठीक है अगर हम बात करें तो अभी यह जो हमारा census है के accordingly हम बात करें तो यह 705 विस्ट जाती है समुखस में सामल है अगर हम बात करें 2011 के census की तो भारत की जंजाती आवादी की बात करें तो 10.43 करोड के something है और यह कोल होगा हमारा कोलावादी का 8.6 जो परसंट है यह बनेगा ठीक है यहां पर साथ परसंट दे रखा है लेकिन यह कोलावादी के बन जाएगा हमारा चार-पांच हमें कुछ मांदंड दिये गए हैं, और इनमें से पूछ रहा भाई, कितने सही हैं, मांदंड किस से सम्दन देख लेते हैं, 1965 की लोकुर समिती द्वारा, लोकुर कमिटी की बात करी जा रही है, लोकुर समिती द्वारा निर्धारित भारत में ST के रूप में एक सम्दाय के विनिर्धिशन यानि के बिचार करा रहा है, यानि कि जब किसी ST की गोषना करी जाती है, तो उस ST को एक सम्दाय का उसको स्पेसिफिकेशन देने के लिए, कौन-कौन से मांदंड हैं, उन पर विचार करा जाता है, ठीक है, तो यहां हम देख लेते हैं, कौन- तो यहां पर पहला option दे रखा है में आदम लक्षणों के संकेत तो बिल्कुल किसी समधाय को संकेत अवेलेवल होंगे तो पहला statement तो हमारा definitely होगा दूसरा बहुलिक अलगाव दे रखा तो बिल्कुल सही बात है बहुलिक अलगाव यह जो लोग है समाज के कामाने लोग है उ persistence करती होती है उनको अपने कल्चर के परती यह लोग बहुत attached होते हैं अपने कल्चर को बचाने के लिए यह काफी प्रयासरत भी रहते हैं इसलिए थोड़ा सा यह alienation की बावना इन में ज्यादा बनी रहती है ठीक है चो था आयस्तर बिल्कुल सही बात है इनकी जो ट्रैव बिल्कुल सही बात है यह बड़े पैमाने पर समदाय के साथ संपर्क में संकुच यह तो पांचवा ओप्शन है ठीक है तो आदेम लक्षणों के विसे संपर्क हो जाएगा और अगर देखो मदल भी लोकर के बारे में बात करें तो आदेम लक्षणों के संकित यह मिलते है कोडिने बिल्कुल सही बात है या निकिजा के साथ बड़े पैमाने में संकुच के लिए जो लोक जिजकते है ठोडी ». ठीक है लेकिन अगर हम इस committee के बात करेंगे तो जो मदन भी local committee है इस मदन भी local committee जो उसने बताई थी ये सारी चीजे इसमें ये जो IS सर था ये समें सामेल नों नहीं करा था तो एक, दो, तीन, पांच, पांच और ये इसके right answer हो जाएंगे मतलब एक, दो, तीन, पांच, यानि कि यहां पर पूछ रहा है कितने मांदंड होंगे तो केवल चार मांदंड हो जाएंगे इसमें ये जो आया इस तरह है न ये इस committee ने नहीं लिया था ये चीज़ को हमें थोड़ा सा notice करके ध्यान रखना है ठीक है चलिए next question देखेंगे next question की move करेंगे चौथा हमारा question होने वाला है निम्न में से किस समथी ने भारत में मुसलिम समथाय की सामाजिक, आर्थिक और सेक्षिक इस्तिदी इसकी जांच करी थी ठीक है यानि कि मुसलिम पर जो कमिटी और मुसलिमों की social, economical और educational जो condition है, status है उनका उसके बारे हम जांच करी थी एक्सा समथी, लकड़वाला समथी, सच्चर समथी तो भई जो सच्चर कमिटी है ना इसी ने मुसलिमों जो समधाय था इसमें उन मुसलिम समधायों की जांस के उपर इसको बिठाया गया था, उसकी study करी थी इनोंने उसके बारे में ही इसने अपनी सारी जो फैंडिंग से वो बताएं थी, ठीक है, तो पहला ये जो सच्चर कमिटी हमारा हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर कमिटी के बारे में आपको थोड़ा बहुत बताऊं तो 2005 वाले टाइम के हम बात करेंगे 2005 में जो है सच्चर कमिटी की कमटी की इस्थापना होती है और इसकी अधिक्स्ता कौन कर रहे होते हैं नयमूर्ती राजिन अब हम यहां पर देखेंगे यहां पर बोला जा रहा है एकसा कमिटी के बारे में ठीक है तो जो एकसा कमिटी यहां पर बोला जा रहा है कोई यहां कई जगे एकसा लिखा रहे है कई जगे जाक्सा ऐसे करके के लिखा रहेता है जाक्सा कमिटी के बात करेंगे थो 2013 में इसका गठन होता है और जो प्रधानमंगतरी remote गठन होता है जह जो प्रोफेसर वर्चीनिश जाक्सा है उनके अदिवासी समदाय। उन आधिवासी संब्धायों के बारे में उनका study करने के लिए एकसा कमिटी का गठन होता है लकडवाला कमिटी का देखेंगे तो यह तो आपको गरीवी से संब्धित है जो मैंने आपको पहले टेस्टों में आपको एक अल्टरा नाम की ट्रिक बताई थी गरीवी से संब्धित जितनी वी ट्रिक बताई थी एक आता है हमारा एल्विन कमिटी के हम बारे में बात करेंगे तो एल्विन कमिटी को देखेंगे हम 1959 में इस कमिटी का गठन होता है और इस की स्तापना बहुत-дेश्य विकास खंडों के संचान का आकलन करनी के लिए ठीक है और यह जो यह जो बहुत-देश्य जो विकास कंडे इनका संचालन के लिए ये सभी आदिवासी विकास पहलों के लिए मौलिक प्रशाशन के काईयों के रूप में काम कर दी थी इसी के उपर study करने के लिए जो है 11 committee इसकी सापना करी गई थी तो ये सारे options को हम देख लेंगे थोड़ा सा deep में पढ़ने के हम कोशिश करेंगे बिकास ये UPSC का मामला है उपर-उपर से चीज़ों को हम नहीं चोड़ सकते ठीक है चलो next question देखेंगे हम पांचों question देख रहे होंगे तो question देख लेते हैं पांचों question में हमारा क्या है पांचों question में हमें इसको define करेंगे तो समाजएक की नहीं होता समाजएक का मतलब यह सब को साथ बरावरी कोई उपर-नीशे नहीं होना चाहिए सभी को संसादन बरावर पहुंचने मिलने चाहिए ये नहीं समाजएक संसादनों का जो कुछ रिपोर्ट साथ दियें कि भारत में जो कुछ अमीर लोग हैं उनी के पास सारी जो संसादन हैं वो जमाओ रखें और जाहतर जो जन्सन का है उसके पास संसादन कुछ भी नहीं वो लोग गरीव है न तो यह सोसल जसेस यानि की बराबर संसादन होने चाहिए इसको संसादन हो और अऊसरों तक संसादन होने और सब्सक्राइब कर सकते हैं यानिकि रिसूर्स जितनी हमारे पास है और जितनी अपर्चुनिटी हमारे पास हैं हर व्यक्ति तक हर प्रकार के हर और का हर जाती हर धर्म के विक्ति तक सभी तक समान यह जो संभाव ना है सभी तक समान रूप से पहुँच रही है तो हम कहेंगे अब यहां सोचल जिस्टिस देख पाते हैं तो जो ऑप्शन सी है यह हमारा बेतर तरीके से एक दम एक्ड़ेकली जो सोचल जिस्टिस नाम का सब् कर सकें औरora कर सकें और उन्हें की स्राक्षण के तरीकों को निढ्धरित तर्णे में सक्षम बना सकें लिएं तो यह रहें Instant के संस्क्रिद्टिस से और समानिता का दिकार बिल स्थिक अदिकार बिलकुल हम जब बात कर रहेंगे आर्टिकल 29 और अर्टिकल 30 में क्या रखा गाए सभी संस्कृति जितने भी सभी धार में संप्रदाय होंगे या फिर जितने भी समधाय होंगे सभी को अपनी विशिश्च संस्कृति को बचाय रखने का और उसका संदक्ष कैंसेल करके ड्रांसफर कर दिया है कहां कानूनी अदिकार अर्टिकल 360 की बात करेंगे ऐसको देख लेते हैं और उसपर खिए बात करेंगे तो हमारे घर्टिकल 30 संभाटरिकल हो जाए हाई हैँ भाग फदय होंगे तो सारी फंडाम article 14II से top 18ल हो जाएगा समानता का δिकार IIII से लेके 22 हो जाएगा हमारा सोशन चोषन के विरुध्थ दिकार quién और थार्मक सोतनता के निंच सफरीद्था और संकृति मिन्य दिकारं जिसके बारे मिमीमा यहां पर बात हो रही थी, लास्का 32 हो जाएगा to इसके प्रावधानों में निम्न में से कौन सा सही नहीं है यानि कि सही नहीं यानि कि गलत एक है उस एक गलत को मेंन में से ढूड़ना है तो SC और ST के किसी सदस्य को अखाद्य अपति जनक पदार्थों का सेवन करने के लिए मजबूर करना या फिर अधिनयम के तैंट यानि कि माली जब इनके ऊपर करने के लिए इन लोगों को मजबूर करना बिल्कुल अट्रोसिटी के अंतरगत आ जाता है और यह गंबीर अपराद की स्रेणी में आता है तो यह तो पहला तो हो जाएगा हमारा सही दूसरा अगर दूसरे के बारे हम बात करेंगे तो यह अधिनयम उन लोगों को पिनलाइस करता है जो S.E.A.S.T. के सदसे की बूमी पर गलत तरीके से कबजा कर लेते हैं और इस पर खेती कर लेते हैं बिल्कुल पुराने समय हम देखेंगे जब S.E.A.S.T. लोगों के पास जिनके पास जो अपनी बूमी होती थी जिसे वो अपनी जीवन का गुजारा क करते थे जो मतलब जो पावरफुल लोग हैं उनके दारा उनकी जमीन पर कबजा कर लिया जाता था उनसे उनकी जमीनों को चीन लिया जाता था तो यह जो एक्ट है उस चीज से भी इनका सनक्षान करता है तो दूसरा भी हमारा सही हो जाएगा तीसरा गैर अनुसूचित ज चीजें दी गई हैं और फिर भी उसके अपने करतवों की उपिक्षा करते हैं यानि कि लोग सेवकों के लिए एक बादे तैसमें डाली है कि भाई आप भले ही जो समधाय से ना हो लेकिन आपने अपने करतवों को जान बूज कर आपने करतवों का पालन नहीं कर रहा है और है अगर उनके ऐकोनोमिक बाईकॉर्ण की बात करेंगे तो यह जो है अपराद की सरेंणी में आएगा एससी सदस नेयुक हैं टायक और यह इनमें से पूशन नबर में से पूछ रहा है इपर विचार करना हमें इन में से कौन कौन से जो है सही है ठीक है देख लेते हैं निवास इसकी अधिकार पहले देख लेते हैं नीचैने पूछ क्या रहा है यहां पर हो, तो SC, ST के बार इम पूछ रहा है, अनुसुची जन्य जाती और अन्य पारंपरिक 1806, ठीक है, यानि कि वो 1806 है, इसके प्रावधानों के तहट, 1808 समधायों और अन्य पारंपरिक 1807 को उपरोग तो दिये गए अधिकारों में से कितने प्रदान किये जाते हैं, तो यह जो 2006 का जो एक्ट था, इसमें से पूछ रहा है, कि पारंपरिक 1807 को और जो आदिवासी समधायों को, कितने और इनमें से कौन-कौन से जो अधिकार हैं, वो कौन-कौन से अधिकार इनमें से प्रदत हैं, ठीक है, चलिए, देख लेते हैं बाई, कि इनको कौन-कौन से जो हैं, अधिकार दिये गए हैं, चलो, पहला statement देखेंगे, हम यहाँ पर कह रहा था, स्वखेती और निवास का अधिकार, यानिकि सेल्फ कल्टिवेशन और हैबिटेशन का, तो बिल्कुल जो आदिवासी लोग हैं, उनको उनके तरद जो है, यह यह अधिकार दिया ग हम बात करेंगे, तो सामधायक बहुत देख संपदा और पारंपर ग्यान का अधिकार, यह भी जो यहाँ पर लोकल रहने वाले जो ट्राइबल लोग हैं, यह भी अधिकार उनको दिया गया है, चोथा अगर हम बात करें, तो चोथा इसके बार हम देख लेंगे, जो यहाँ दिया गया है, क्यों देखो इसको देने का कारण है, यानि कि माली जो ट्राइबल लोग रह रहे रहे हैं, वो वह वहाँ पर रहे हैं, वो उनकी जल जंगल जमीन से वो लोग जोड़े हुए, वो उन चीजों को अच्छे तरीके से जानते हैं, कि उनका कैसे यूज करना है, उनका कैसे बचाव करना है, तो उनकी रक्षा का, उनके पुनटजन का, उनके सनरक्षन का, उनके प्रबंधन का, यानि कि आप ही यहां पर रह रहे हैं, यानि कि एक तरीके से डिसेंट्रलाजेशन करने की कोशिश करी गई, आप ही यहां रहे हैं, आप ही इनका यूज करन इसको आप देख रहे हैं अपने आपने कितना एक्स्ट्रीम जो है स्टेट्मेंट है यह यानि कि पहला तो यह वाड़ेजिक दोहन यानि कि किसी को एक दम अन्रेस्ट्रिक्टिट तरीके से कॉमर्चिल एक्स्ट्राश्यशन का तो यहां पर कोई मतलब भी नहीं बनता तो पांच न हो जाएगा हमारा गलत एक दो तीन चार सही हो जाएंगे तो यहां पर सही के बारें पूछ रहे है कितने अधिकार तो केवल चार और नमबर जो सी है हमारा option नमबर सी यहां पर हम देख लेंगे यह हो जाएगा हमारा सही next question देखेंगे क्या पूछ रहा है भारत में जन्मदर और मरत्युदर के संदर में निम्न कत्रों पर विचार करना है और यहां पर हम से पूछ रहा है कि इनमें से कितने सही हैं नमबर और म्रत्युदर के बारे हम देख लेंगे कौंसे सही हैं कौन से गलत है पहला जन्मदर के विपरीद पिछले कुछ दसकों में भारत में म्रत्युदर में तेज गिरावट दर्ज करी गई यानि कि जन्मदर तो कम हुई है जन्मदर के पीछे कम होने के कारण यह लोग सिक्षत हुएं अपने जो है चीजों को प्रतिजाग रुक हुएं आवाशक्ताओं को बच्छों को क्यालेटिटिव लाइफ देना चाहते हैं और जो जन्मदर तो बढ़ रही है इसके विपरीद हुई है लेकिन जो म्रत्युदर है उसमें तेज गरावट दर्ज की गई है ठीक है क्यों कैसे दर्ज की गई यह भई तेज गरावट इसलिए दर्ज की गई है कि मालीजी आज के टाइम पर हमारे पास जो मेडिकल फैसलेटिट पहले का जो ट्रेन था कि जन्मदर तो जादा थी लेकर मरत्युदर भी जादा हो रही थी एक साइकल में जब हम देखेंगे लेकिन अब ऐसा नहीं है यहाँ पर देखेंगे तो जो म्रत्युदर है उसमें तर्ज तेज गरावट दर्ज करीगी तो क्योंकि साइंस की और मे वेग्यानिक प्रगरती ने भारत में प्रशव को सुरक्षित और अधिक सुलब बना दिया है वहाँ पर आपको अच्छे से जो हॉस्पिटल्स और फेसिलिटीज अवेलेवल हैं वेग्यानिक प्रगरती यान कि आप देखेंगे मशीनरी रोबोट्स का यूज़ हम कर रहे हैं सर्जिरी में और बड़ी-बड़ी मसीन्स का हम यूज़ कर रहे हैं जो मेडिकल साइंस के अंक शित्र में ठीक है यहीं पर हम देखेंगे भारत में प्रशव को सुरक्षित पहल है ना हो लोग सेफली जो है डिलिवरी करने के लिए लोग हॉस्पिटल्स की और मूव करते हैं यह एक अच्छा कदाम भी है इसलिए को इमर्जेंसी ऐसी कंडिशन नहीं होती पहले आप देखेंगे अगर पिसलिए अपनी हम जनरेशन में देखेंगे तो देखेंगे कि ग पहला जो हो जाएगा हमारा पहला तो गलत है के वल्दो अबैलेवल है हमारा option number B में चलिए कि इनमें से कम कॉन कॉन से साही है ठीक है तो देख लेते हैं कॉन कौन से हमारे सही मिलेंगे social movement के बारे में तो देख लेते हैं कॉन कॉन से सही मिलने वाले हैं पहला statement की तरफ कारभवाई है जो अक सरकारी निटी के विरुद्द की पॉलिसी यह विरुद्ध यह चलते हैं सोशल मुविंट को आप ने देखा हो कुई भी कैसे मुविंट है तो यह हम देख सकते के यह सरकारी नीति के खिलाप निर्देशित समय के साथ तो पहला आप्शन हो जाएगा हमारा सही किसी सामाजिक आंदोलर में भाग लेने वाले सदस्यों के साजा उद्देश्य और विचारदार होती है बिल्कुल सीधी से बात है मैं हूँ आप है हम दोनों साथ में तभी चलेंगे जो हमारी विचारदारा मेल खा रहे है ऐसा कैसे बिल्कुल भी नहीं जबकि हम दोनों एक दूसरे का पोजेट जाएंगे तो यह दूसरा हो जाएगा सई तीसरा वे मूलत है स्वत्यस्पूर्थ और अवयवस्त्त हैं ऐसा कुछ भी नहीं है जरूरी नहीं कि वह स्वत्यस्पूर्थ ही हो ठीक है अर्ग हम इसको बात करें यह सही नहीं होगा एक और दो दो सही हो जाएंगे हमारे यानि कि option भी हमारा सही हो जाएंगे के वल दो इसमें सही होगा ठीक है चलो next question देखेंगे हम पतंत्र भारत में भूमी सुदारों के संदर में नमन में से कौन सा खतन सही है यानि कि हमारे जो land reforms हुए थे उनके संब और ceiling law यानि कि भूमी सीमा यानि कि एक व्यक्ति है उसके पास कितनी maximum भूमी होनी चाहिए इसको बोलते हैं जो ceiling एक व्यक्ति लगाए गई थी उसके उपर तो यहां पर बात करेंगे थी परवारिया व्यक्ति के स्वामित वाली भूमी के आकर पर एक सीमा तै करना है और य दूसरे statement को देख लें तो यहां पर भूमी सुधारों का प्रमकुत देश्य भूमी हीनों को क्रशी भूमी उपलब्द कराना था बिल्कुल एक्जक्ली लेंड रफॉर्म यही तो था माली जी कोई ऐसा जमीदार है जिसके पास अथा जो बहुत ज्यादा असा भूमी है तो सीलिंग एक्ट के द्वारा क्या करायता है एक लिमिट लगा दिगे कि एक व्यक्ति के पास इतनी ही भूमी होगी या फिर एक परवार के पास इतनी ही जोथ होगी 혹시 ज्यादा कि पास अधिसेस जोथ है जो उस अधिसेस को इसको त्रांसपर करके जिन लोगों के पास कास्तकारों किया आप मजबूरन के पास बूमी नहीं उनको बहुत आउतनी खाईगा बिल्कुल अच्छी तरीकिषी होम जानगे है यहां पर भूमी सोतार हों एक कानून एक सीमा निडदारित करते थे ठीक है और यहां एक व्यक्ति यह निगम कितनी भूमी रख सकता है उसे सीलेंग के रूप में जानते थे हम अधिशेश भूमी को यहां पर बाट दिया गया था भूमी उन्हों में लेकिन बात करेंगे ह पंजीकरत सहकारी समय्टी थी उनके लिए जो अधिक्तम सीमा थी उनमे कुछ छूट की इनमती दी गई थी यानिकी यहाँ पर बात कर रहे हैं जो अधिक्तम सीमा में कुछ शूट नहीं दी गई थी तो जो नगदी फसलों वाली जो भूमी थी उनमे कुछ और जो एकोनोमिक सब्सक्राइब 22-23 के अनुसार केरल की कुल जो टीएफर है यानि को प्रजनंदर है 1.8 है जब की बिहार की जो टीएफर है वो 3.0 है बिल्कुल सही बात है आप देख रहे हैं कि केरल में जो अब देखें को केरल में एजुकेशन बहुत है आपको देखा होगा आपर टीएफर जो टुटल फटिलेटी रेट है वो 1.8 है टीएफर क्या होता है टीएफर फटिलेटी रेट वो होता है जो एक महिला अपने पूरे जीवन चक्र में सामान जितने एवरेज रूप से जितने बच्चों को जन्म देती है उसको हम टीएफर बोलते हैं लेकिन केरल में अभी मैंने आपको बताया ना कि education है बियार में income है लोग सहरी करण है लोग aware रहें लोग वो इसन के नुक्षान पता है इनसारी चीज़ों के बार इंपता है लोगों में जारुकता है लेकिन बियार में यह सारी चीज़ है इनके जस्ट आपोजट में बिलकुल A को प्रभावित करते हैं यहां पर देख लेते हैं कौन-कौन से जो कारक हैं जो दरातल पर जो सूरत आपको प्रभावित करने वाले हैं ठीक है तो देख लेते हैं इनमें से कौन-कौन से कारक होंगे जो सूरत आपको जो प्रभावित करने वाले हमें देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, चलो देख लेते हैं, पहला देख लेते हैं, पहला प्रत्वी का अपनी दुरी पर गुणन, यहां पर यह देखें, मान लिजे, यह हमारी प्रत्वी है, मैं आपको जो सेक समझाने के लिए ब प्रत्वी पर पड़ता है, पर यह जब यहां से निर्वात्म यहां से दरदातल तक आता है, तो सौर्ट वेव रेडियेशन इसके रूप में यहां पर यह आता है, ठीक है, तो अब यह सूरत आपको प्रभावित कौन-कौन से कारक करेंगे, प्रत्वी का अपनी दुरी प पर यहां पर माली जी चमक रहा है, तो जब यहां पर यहां पर यह एरिया आ रहा होगा, वहां पर उसको ताप ज्यादा मिलेगा, यहां पर जो अपूजिट में होगा, उसको ताप कम मिलेगा, सूरकी करणों का नती कौन, बिल्कुल माली जी यहां पर हमारा सूर है, और यह जो किरनने जस एंगिल की साथ अपनी जैसे माल दी यогा ख़तर दीड होगी तो है यह भी हमारा कैंगी यहाद में पर सही बात है दिन भी वात है यह वाह बदल की सुरित आप हम देख़ेंगे तो दिन में वाह दूप ज्यादा मिलेगा अब यहांका मान लीजे वाइव मंडल ऐसा है कि यहां पर बादल बने हो है तो यहां पर घने बादल बने हो है तो अब बादल ब Alrighty, नीसा बाद प्रकाश उपर ही रूप जाएगा नीचे प्रकास कम आयेगा तो ये भी प्रभावित करेगा ठीक है इस्तल विन्यास की हम बात यहां पर कर रहे होंगे तो देखो इस्तल विन्यास है ये इस्तल विन्यास ये भी हमारा अगर बात करें तो ये भी बिल्कुल सीधी सी बात है यानि कि इस्तल का मतलब जो विन्यास है मतलब जो सतय है कौन सी किस प्रकार की जो सतय है तो उसका जो विन्यास है उसकी जो बनावट है वो सारी चीज़ है यानि कि माली जी जो चिकनी सतय है अगर माली जी कोई चिकनी सकता है और इस पर जो सूरी की किरने आ रही है तो यह रिफलेक्ट होके क्योंकि यह चिकनी है य महाली जी-एक क्ती का हमारे पास है एसा और यह जमीन है सम्तल नहीं है यानि कि यह पहाड या फिर ड़लान एरिया में तो हम यहां पर क्या करेंगे छोटी-छोटी सीडियां बना कि छोटी-छोटी सीडियां बना देंगे और इस तरह से हम यहां पर खेती कर रहे होंगे अभी हम सीडियां क्यों बना रहे हैं कि मा लीजिए जब हम जुताइज कर रहे हैं, फिर हम फ्र हम खिती पहुजा जमीन वे अपनी में तो जब हम लाग चाही वाला एरिया तो यहाँसे मिट्टी और नीचे वाले एरिया की तरफ ज़्यादा भागीगी तो ऐसी सतियों में खेती करना संभाव नहीं होगा जबकि सीडीदार खेतिम क्या करते हैं हम यहाँ पर ऐसे छोटी-छोटी करके साथ सीडीया बना देते हैं जिससे छोटे-छोटे वेरियर मिल जाते हैं मिट्टी को, मिट्टी के कटाव को रोकने के लिए जब हम पानी लगाते हैं या फिर जुटाई करते हैं तो हम देखेंगे जो मिट्टी का परदन है वो कम होता है, मिट्टी अपनी जगव से जो नीचे ड़लान वारी जगव है, वहाँ पर जो है मिट्टी कम जा रही होती है ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं जो कौन-कौन से हैं, अब नलिका परदन को रोकने और उनकी निर्मान को नियंतरित करने के लिए तो बिल्कुल सही बात है, यानि कि जो सीडी दियार खेती है जब हम जो सोयल कंजर्वेशन पट रहे होते हैं, मर्दा सनरक्षन पट रहे होते हैं अगला कोशन हम देख रहे होगे, यहां पर यह भी भारत की लाल मिटी का निर्मान होगा है यह भी हमारा जोग्राफी से कुश्चन है, मिटी से सम्मन देते हैं पूछा जा रहा है यहां पर मिटी के बारे में कि जो भारत में हमारी लाल प्रकार की मिटी इसका निर्मान किन-किन कंडिशन में हुआ और कैसे हुआ है यहां ज्यादा बारिश होगी ज्यादा टेंप्रेचर होगा वहां लीचिंग वहांपर मिलेगी आपको लैटे राइट मिटी लेकिन जब हम बात करेंगे कि बारिष भी कम हो रही है और रवेदार आगने चट्टानों का अपक्षिय हो रहा है तो वहाँ पर मिलेगी हमें red soil तो option हमारा right हो जाएगा अब आप कहेंगे आगने चट्टाने ये क्या आगई पुशिश करेंगे तो वहाँ पर बहुत ज्यादा ताप में कुछ गर्म गलित पदार्थ है जिसको हम बोलते हैं लावा और ऊपर आके बन जाता है हमारा जो मैगमा ठीक है जो मैगमा और जो लावा होते हैं यहां पर जमी रहते हैं हमारी जौला मुखी मिद्चा जांग आता है और कि फैलगे ठंडा हो जाता है तो यहीड जब ठंडा जो चटान बन जाती है इस गया अपड़तान होता सो चलो इसका पूरा वैग्ग्राउंड देख लिए हमने पंद्रे का आंसर हो जाएगा C, 16 वाँ देख लेते हैं, निम्न में से कौन सी सिति भारत में उष्ण कटवंदी सदावार बनों के विकास में सहायक है, विकास देख लेंगे, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, तो ध्य कि पश्मी डाल आपको का में लेगा, माली जी यहां पर हम एक चोटा सा अपना प्यारा भारत बनाते हैं, यह इस तरह से हमने यहां पर बारत बना लिया, ठीक है, अब हम अगर इसको देखेंगे, तो यहां पर यह बनिया हमारा पश्मी गाट है, तो अब यह पश्मी वाले ओश्मी और आदर प्रदिस में लेंगे, बिल्कुल सही बात है, यहां पर जादा बारे सो रही सिंपल सी बात है, जब यहां पर हम टेंपरिचर की बात करेंगे, तो 35 डिगरी से उपर का उसत वार्सिक तापमान, तो देखो अगर यहां इनके बारे हम बात करेंगे, यह जो पर बात करेंगे, तो इसको हम 35 डिगरी नहीं, बलकि टंपरिचर यहां पर बात करेंगे, तो दुएक हो अगर 2070 तो बारे अधक होनी चाहिए, लेकिन बार्सिक अगर तापमान की बात करेंगे, तो यहां पर बताया उपर पहुंच रहा है ठीक है तो तीसरा option हो जाएगा हमारा गलत पहला और दूसरा right answer हो जाएगे यानि कि option A हमारा हो जाएगा सही ठीक है चलो अगला question हम देखेंगे हम equinox, equinox के बारे हम बोलेंगे, equinox के बारे हम उसे पूछ रहा है, क्या है ये, विशोव के दोरान होता क्या है, दुनिया के सभी हिस्सों में दिन और रात बराबर होते हैं, बिल्कुल equinox उसी को बोलते हैं, यानि कि पूरी दुनिया के अंदर दिन और रात बराबर होंगे, उसी को हम बोलेंगे equinox, ठीक है, तो ये होता है, और ये equinox के अगर हम दिन की में आपको बताऊं, तो equinox होता कव है, ये प्रतिव पर, तो आम तोर पर ये 21 मार्च को और 21 सितंबर को होता रहता है, हालांकि ये कभी कवार ये जो तिती है, वो भी बदलती रहती है, ठीक है, तो ये, just a second, चलिए, हाँ, अगर हम equinox की बात करेंगे, तो 21 मार्च और 21 सितंबर है यहां पर, ठीक है, और यहां दिन और रात बराबर होते हैं, यहां इसलिए इस तंबर में आ रहा भी मैंने आपको बताया है, दूसरा हो जाएगा हमारा गलत, तो हहां पर statement बनेगा हमारा केवल एक, यानि कि पहला केवल सही हो जाएगा, चलो, next question देखेंगे हमें, गुमद्य सागरीक शित्र के संदर में, निम्न में से कौन सी ठंडी स्थानी पावने ह कभी गरम से पूछ लेगा, कभी ठंडी से पूछ लेगा, यहां पर पूछा जा रहा है कि जो लोकल विंड है, उनमें से कौन कौन सी जो लोकल विंड है, और यह भूमद्य सागर के आसपास कौन सी बैह रही है, ठीक है, हमारे पास सिरोको है, मिस्ट्रल है और बोरा, और तक वाई थंडी कौंद कौं when से हैं यह दोन Custom है हमारी और जो बहरा है यह दोनों जो हमें मिल जाएंगि हमारी जो एंधेगी जो टंडी पवन वह मिल जाएंगी ठीक है लेकिन जेब हम जो थीरोग की बात करेंगी वह बात कर folka हो जाती है यहां पर हम बोल रहे होते हैं इसको, इस तरह है से हमने देख लिया जो थंडी हमारी मिस्टल और बोरा यही दोनों हो जाएंगी, ठीक है। अपनी पट्री से उतर जाती है इसके प्रभाव के करण इतनी तेज चलती है पेड़ वेड़ भी उखड़ जाता है तो काफी खतरना कंडिशन होती है बोरा की बात करेंगे तो यह मिस्टल के समान प्रकृती की ठंडी और जो उतर पूरी पवन होती है और यह एड्रियाटिक सभी हो जाएंगे तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा डी नेक्स्कूशन देख रहे हैं निम्न योगमपर हमें विचार करना है यहां पर हमें कुछ स्थिटमेंट देखने को मिलती है तो यह कह है यह पर थोड़ा सा उपर नीचे पहले इसके सामने यह देखेंगे उसको नेकोशिश करेंगे हालांके मैं आपको बता दूगा ठीक है चलो अगर यहांपर सबसे पहले सिखर के बारे मेहंदर गिरी के बारे में तो मैं आपको बताउं तो में पहले देख लेएं कि ओड़िशा राज्य में जो गजपती जिला है वहां में जो रायगड़ा ब्लोक ह इसे तही परवत है और ये पूर्वी गाठ के से में आयेगा उडीषा किया है पूर्वी गाठ का मैं आपको थोड़ा से सम जानी कोशिशокой हूं तो ये तो हमारा इधर साइड तो था था ऊष्छिमी काठ ये हिर घंडर शे तो नीलगरी परवसरंखला यहां पर बीच में पूरवी गाट और प्रश्म गाट इन दौनों के मिलन पर इन दौनों के बॉर्डर पर इन दौनों के मिलन पर हमारी निलगरी पहाड़ी पाई जाती है तो दोड़ा बेटा यहीं पर हमें पाई जाती है तो अगर बात करें डोड़ा बेटा की काफी जो ट्यूरिजम के लिए बहुत फेमस इस्थान है और यहां पर हम बात करें तो दक्षण वारत की देख लेते हैं डोड़ा बेटा के सामने और ऑप्शन कोंसका मिला हुआ हमें अनाय मूड़ी दे रखा है निलगरी के सामने यह भी दे रखा है तो अगला हम देख लेते हैं दूपगड़ की चूटी तो आपने जो पंचमड़ी और यह सारी मद्द प्रदेश वाली जो पाड़ियां दूप मद्र के बारें पूछ रहा है यहां पर दूप मद बोल दे है उनके बारे हम पूछा जा रहा है तो यहां पर जो महाधिर पाड़ियों का इस पीक होगा दूपगड मिल जाएगा मैं तो दो और तीन गलत थे यहां पर पूछ रहा है में सही पहला और चौता जो है हमारे राइट आंसर हो जाएं या निकिए चलो नेक्स देखेंगे ह जो पॉइंट है वो पॉइंट आपको मिलने वाला है तो मैं आपको कुछ दो-चार जो मोस्ट इंपर्टेंट जो स्टेट है उनके बारे मिन बता दे तो हमको उनका जरूरी पता होना चाहिए ठीक है अगर आपको बता है यहां से बहुत जयादा पूछा जाता है तो उत् हो गया राजस्तान हो गया उसके बाद कुछ होर इस्टेट सम देख लेंगे बिहार की एकर सबसे उंची चूटी की बात करेंगे तो सुमिस और ना बीपैसी के तो तमिलाणू हम देखी चुके हैं अभी डोड़ा वेट्टा हम बात कर चुके हैं तमिलाणू में और हम बात करें केरल की तो केरल का सबसे उंचा पॉइंट हो जाएगा सबसे उंचे पाड़ी हो जाएगी अनाई मूड़ी ठीक है तो आपने जो खादर बांगर वाला एरिया देखा होगा तो वहां पर जो जलोड मिर्दा पाई जाती है यहां पर यह इसके जो अवसाद होते हैं उन्हीं को बोलते हैं उन्हीं को मिट्टियों को बोलते हैं जलोड मिर्दा तो पहला statement हो जाएगा हमारा पाई जाती है तो यहां पर रिवर्स दिया है उल्टा दे दिया है दूसरा हो जाएगा हमारा गलत सही पूछ रहा है तो केवल यह हमारा हो जाएगा राइट आंसर नेक्स कोशन देखेंगे मांट केमरून पूर अफ्रीका अफ्रीकी ब्रंश घाटी में सथ एक सक्रिय जौला मुखी है अपर इस चीज को ऐसे पड़ रहे होंगे ठीक है तो देख लेते हैं भाई हम अगर इसके बारें बात करें तो यहां पर सबसे पहले मांट केमरून के बारें बात कर रहा है देख यह मांट जो कैमरून है और सारा पश्मी और अमध्य अफ्रिका में इस्ट है जबकि यह बता रहा है अब पूरी अफ्रीकी में ठीक है तो पश्मी और मध्य अफ्रिका में जो हमें मिलेगा मांट कैमरून ठीक है तो यह पहला जो स्टेट्मेंट है हमारा पहला स्टेट्में मैं आपको बता हूँ तो यह है कहां तंजानिया में यह आपको मिलेगा और अफरीका का सबसे उचा परवत भी है आपको यह भी चीज ध्यान रखना है और यह किसी भी मतलब एक तरीके से बात करने तो सबसे स्वतंत्र खड़ा हुआ सबसे बड़ा परवत है यानि कि किसी भ अधिकांच जो आला मखी गतवदियां समुदर के नीचे घटत होती है बिल्कुल सही बात है आपको यह चीज भी ध्यान रखना है ज्यादातर जो जो जादातर जो जो बहुत सारे कटक मिल जाएंगे जो आला मखी निकल के आता है तो आपने जो आला मखी देखेंगे आप आपने जो जो आला मखी निकल के दोरा यह निर्मित है तो यह तीसरा हमारा सही हो जाएगा गलत हमसे पूछ रहा है तो पहला दूसरा गलत थे ए हो जाएगा हमारा राइट आंसर ठीक है चलो बहुत नेक्स कोशन देख रहे होंगे अलही में संस्कृति मंत्राले ने वर्स संद that माराज जी के बारे हम देखते हैं और अपने स्टक लेटे करेंगे तो करना ठक का शिमगा जिला यहां पर 1749 में के जन्म लेते हैं और अद्यात में गुरू होता है susim पहली बार हमने इस जहनती को यहां पर celebrate कर रहे थे इसलिए question यहां पर important हो जाता है ठीक है चलो बंजारे की हम बात करें तो जो बंजारा समधा है अगर यह समधा से तो थोड़ा सा देख लेते हैं जो बंजारा समधा है यह पूरे भारत में फैला हुआ है और यह खाना बदो ने कि दर दर गूमते रहते हैं यह लोग बंजारे केते हैं ना बंजारा बन गया तो यहां दर दर गूमगा है इंसान एक जगह पर टिकाव नहीं होता है इस्ता ही नहीं होते हैं यानि कि हमें सबसे जादा ये देखना है, कि सबसे ज़्यादा हमारे वाई मंडल में, इसमें सिंप प्होण सिय घैस मिलेगी, उसके बाद कौन सिसंप मिलेगी, तो देखो भाई हम जब पढ़ते हैं, तो यह तो देख लेते हैं कि वाई मंडल में, वो कोन-कोन से CO2 है, oxygen है, hydrogen है, organ है, इन में से जो अगर सबसे आद आप देखेंगे, तो nitrogen है, ये लगवग 78% परसेंट पाई जाती है, हमारे वायू मंडल में, उसके बाद आता है oxygen का number, oxygen के अगर भाई हम बात करेंगे, तो oxygen लगवग 21% oxygen हमारे वायू मंडल में पाई जाती ह है, उसके बाद organ का number आता है, organ मिलती है, लगवग 0.93% इसका इससा आता है, ठीक है, उसके बाद आती है, CO2 आती है, CO2 0.036, इतना इसका जो करम होता है, तो इन में सबसे ज़्यादा जो मिलेगी हमें, नमर आएगा सबसे पहले, oxygen के हानी कि दूसरा सबसे पहले आएगा, तो तीन में दो ही है, तो एक खतम हो जाएगा, उसके बाद जो है, उसके बाद जो number आएगा हमारा, यह organ का number आएगा, तो दो के बाद 4 आएगा, तो दो के बाद 4 बी में ही available है, इसलिए हमारा B right answer हो जाएगा, ठीक है, है, hydrogen सबसे last में आएगा, ठीक चलिए, next question को हम देख रहे होंगे, तो next question हमारे सामने है, next question बोल रहा है कि भारत में जो गर्सोपा जल प्रपात है, काफी repeated question इसका निर्मान निमनमे से किस नदी द्वारा किया जाता है, तो जो गर्सोपा waterfall है, इसका निर्मान जो जरूर पता होना चाहिए, कई बार यह गर्सोपा के नाम से और रखना है, शरावाती नदी तो परिस्तित है, कहाँ पर है, करनाटक में यह परिस्तित है, करनाटक में जो अभी का शिमोगा नाम का जिला है, वहाँ पर इसकी जो है location आपको मिल जाएगी, ठीक है, जो शरावती नदी है, उसके द्वारा इसका निर्मान होता है, शरावती यह पश्यमिगाट से इस नदी का जो अधुगम होता है करनाटा की बहुत एक इंपोर्टेंट ने दिया और यह पश्यमिगाट से प्रवायत होगे पश्यम की और जो है यह फ्लो कर रही होती है ठीक है तो यह इससे देख लिए यहां पर जो गर्षोपा जलपरपात है यह इसी नदी से बनता है कुछ इंपोर्टेंट वाटरफॉल है जो रिपीटेड मोड पर आते हैं मैं आपको दो दिन वाटरफॉल बता देता हूँ जो बार बार आपको एक्जाम में परेशान करते हैं परेशान करेगा यह जा आपको बार बार ऊखेंगे जन रहाएक आठाट धूए उसके बाद हम बात करेंगे शेव शमुद्रम जो जल प्रपात है, शेव समुद्रम, यानि कि साउथ में होगा यह, अगर शेव समुद्रम नाम के टैप किसे आप समसकते हैं, तो कावेरी नदी है, इसके द्वारा इसको बनाया जा रहा होगा, ठीक है, उसी प्रकार हम दूद सागर की बात करेंगे, तो दूद सागर के गरम बात करेंगे, तो दूद सागर कहां मांडवी नदी में, ठीक है, मांडवी नदी के द्वारा बनाया जाता है, यह जो हमारा दूद सागर जल पर पात है, ठीक है, तो इस तरह समुद्रम का थोड़ा सा डेटेल से हमने देख लिया है, 25 देखेंगे, 25 पच्चिसवान देखते हैं, डेटा दूतावासों के संदर में निम्न कत्रों पर विचार करना है, यह जो डेटा एमबेसी हमारी, इनके बारे हम पूछा जा रहा है, कि कौन से इनके बारे हम सही है, पहला, यह सर्वारों का एक ऐसा समुद्रम है, जो एक देश के डेटा क दूसरे देश में शंगरहित करता है, बिल्कुल सही बात है, डेटा एमबेसी में कुछ नहीं है, बस सर्वारों का एक ग्रोप होगा, और जो एक देश का एक कंट्री का डेटा है, दूसरे कंट्री में यह जो है, इसको गोलेंगे डेटा एमबेसी, बिल्कुल इसके बारे यहां पर विचार करना है यहां पर अशोक के प्रमुक शिला लेकों अगर इस कुशन की बात करेंगे तो देखेंगे तो देख लेते हैं अगर हम बात करेंगे दोली की जो सिलालेक है तो दौली सिलालेक सीधी से बात है ओडिशा में मिलेगा, तो पहला तो हो जाएगा हमारा सही, ठीक है, यह दौली है, उड़िशा में मिल जाएगा, और यह अगर इसकी हम बात करें, तो एक मैतवाश, जो दौली है वो एक एतियाशिक के अंदर भी है, पुराना बहुत है ठीक है जो आंदर प्रदिस्म का कुर्णुल जिला है वहां पर यह जो हमें मिलने को देखने को मिलता है ठीक अगर हम अगले की बात करेंगे जो तीसरा सिलालेक है जोगड की बात करेंगे तो भाई यह मद्द प्रदिस्म नहीं बल्कि यह भी उड़ी सामें मिलाया है ठीक जब हम कालसी की बात करेंगे, तो यह कालसी है, उत्तराकंड और हिमाचल प्रदिस की बीच, जो बफर जोन वाला एरिया है, वहाँ पर यह कालसी में मिलेगा, ना कि करनाटक में मिल रहा होगा, ठीक है, तो यह भी गलत हो जाएगा, जोगर हमारा कलिंग में, यह ध्यान रख जो सायत होता है, उनमें से उनके बारे में कौन सा सही कथन है, ठीक है, तो देखते हैं, संगम कविताओं में बहुतेक संस्कृति का कोई संदर हो नहीं है, नहीं ऐसा कुछ है नहीं, यह गलत हो जाएगा, बहुतेक संस्कृतियों का ओल्लेक वहाँ पर मिलता है, बहुतेक का जो सामाजिक वर्गी करन है संगम कवियों को ग्याद था यह सही हो जाएगा हमारा दूसरे स्ट्रेट्मेंट है ठीक है क्योंकि अगर वहां पर थोड़ा सा अगर चीजन देखेंगे तो यहां पर वन्ड के करम में हम अगर देखें तो जो लगवाग 600 वर्स की जो लंबी अगर विक्तियों के स्टर पर बहुत सारी विक्तियों का नाम आता है तो ध्यान रखेंगे वहां पर वर्णों की करम में बात करेंगे तो जो नाम आते हैं राजकुमार, सरदार, किसान, व्यापारी, कुमार, लुहाई, बड़ई, ब्राम्मर, जैन, बोध, तो इन सारे व सायत में जादूी ताकतों को असंगत बताया है, नहीं भही, वहां जादूी ताकतों को इस चीज़ पर भी वरोसा करा जाता था, ठीक है, तो ये भी गलत हो जायगा, सिर्फ सही पूछ रहा है, जो अप्शन है हमारा ये सही हो जाएगा, नेक्स कॉशन, नेक्स कोशन यूग वसिष्ट के बारे में और किस बारा निजामुदीन पानी पती द्वारा और किस बीज में फ़ार्सी लैंग्वेंग इन तीन विसे साथ करकों हमने देह नहीं चाहे सारी चीज़ों के रूप में देखेंगे तो उसी समय जो है अनवाद टीम के जो प्रयास होते हैं जो और संस्कृत जो लगुयोग विसी है इसको फार्सी युग वसिष्ट के रूप में प्रस्थ करने से जो महानगरी इंडो-फार्सी दरवारी संस्कृती थे उनको महतपू में भारत के प्रदान मंतरी द्वारा रामानुजयम की आसन मुद्रा में विश्ट की दूसरी सबसे उंची मुर्ति का अदगातन किया गया था निम्न कत्रों मेंसे चाट्रा मयं स answer को छो içए रूपरी्द करता है बिल्कुल सही बात है, रामानुजी को आप देखेंगे, तो भक्ती से ही संबंदिते हैं, यह भक्ती पर अपना बहुत ज़्यादा जोड देते हैं और यह कहते हैं, अगर हमें प्रभु को मोक्षपाना है, अगर मोक्षी की प्राप्ति करनी हैं, तो सबसे ज़्यादा हमें सही, ठीक है, अगर रामानुजी की बात करें, तो दक्षन वारत में जो भक्ती धारा होती है, उसमें अपना काफी प्रचलित होते हैं, और एक विश्नु भक्त होते हैं, तो विश्नु भक्त हैं तो अलवार संत होंगे, क्योंकि जो अलवार होती है, तो विश्नु भक्त का नाम जो सिद्धान था इसको उन्होंने प्रत्य पाजित करा गया था विसिष्टा दोयतवाद यह ध्यान रखें इनके दर्शन का नाम यह था विसिष्टा दोयतवाद और इन्होंने विसिष्टा दोयतवाद के नाम अपने दर्शन में यह बात बोली थी कि भाई जो आत सब्सक्राइब देख लिए अगला कोश्चन देख लेते हम हाल में प्रदान मंतिर निया सोमनाथ मंदर के निकट नए सरकेट आउस का उद्गाटन किया गया सोमनाथ मंदर के बारे में हमने कत्वनों में से कौन से सही है थोड़ा सा पुराना कोश्चन है यह ठीक है काफी प आटन कल्चर के नजरी से देखें इस कुश्चन को तो सोमनाथ मंदर के आटन कल्चर के बारे हमें या पर जान रहा है और उसके बारे में जो सही स्टेटमेंट है उसके बारे हमें बता आना है तो देखेंगे पहला सोमनाथ मंदर जो है जोतर लिंग देव मंदरों में से ऐगल को सही बात है घर सोमनाथ मंद्र हों की मैं आपको जो है नो दूसरा मन्र Kai ने सोमनाथ मंदि शोमनात मंदर में इस दुस्ट ने हमला कर रहा था बहुत जबर्दस तरीक है का यह काफी फेमस हमला होता है इसके दौरा मेहमूद गजनवी के दौरा इस जो यह शाशक का भी आपको ध्यान रखना है ठीक है तो दूसरा ऑप्षन हमारा हो जाएगा सही तोमिनाथ मंदिर की प्रानप्रतिष्टा राश्वदी ऐस राधा कृष्णन द्वारा करी गई थी तो भाई इस बारे में अगर हम बात करें तो ये गलत हो जाएगा क्यों कि उस ताइम पर जो ततकाली राश्वदी थी उनके जारा इसकी प्रानप्रतिष्टा होती है तो देखो आप इसको ऐध्या वाली चीजों से भी लिंक करके देख सकते हैं एतियासे ग्रूप से जैसे ये भी मंदिर था प्रानप्रतिष्टा यहां पर हुई थी अगला जेसे जैन ग्रंत कौन-कौन से हैं नेति पकरण, अवदान शतक, परिशिस्ट वर्मन और त्रिशक्टी लक्षण महापुरान बड़े अजेवजीब से नाम है तो इन में से जैन गरंथ कौन कौन से हमें उनके बारे हम बताना है ठीक है तो दो और चार इसका रायट आंसर हो जाएंगे जब कि हम नेति पकरण की बात करें तो यह बहुत गरंथ है ठीक है और अवदान शतक की बात करें तो यह बहुत किवदंतियों का एक संस्क्रट संकलन हो जाता है यह दो ही मिलेंगे तर और यह बिवाला उप्शन है दो और चार ठीक है यही हम है मिल जाएंगे सिर्फ जैन्गरंथ हमारे ठीक है चलो अगला खुशन बारती इत्यास के संदर में निम नियुकमों पर विचार करना है ठीक है यहाँ पर कुछ एत्यासिक व्यक्ति दिये गए है और ये व्यक्ति किस रूप में जो है जाने गए यहाँ पर थोड़ा सा कंसेंट्रेट करने कोशिश करेंगे जो एत्यासिक व्यक्ति किस वरूप में जाने गए और कौन-कौन से इस बारे में जो है सही कतने हैं ठीक है तो थोड़ा सा tricky type का question हम देख लेंगे कौन-कौन से इस बारे में सही सुमे लेते हैं ठीक चाहिए तेको यहां पर सबसे पहले देए गए है आरदेव तो आरेदेव के सामने क्या था जयन विद्ध्वाण यह के सामने इनको जयन विद्ध्वान का नहीं पहला हो जाएगा हमारा गलत दूसरा दिगनाग जी के बारें बात करें तो भारती बौध विज्यान है बिल्कुल सही हो जाएगा दूसरा तीसरा नात्मुनी जी के बारें बात करें तो ये वैशना और धर्मसास्त्री है बिल्कुल तीसरा हमारा सही हो जाएगा तो दो और तीन सही है, यहाँ पर कितने युगमों के बारे में बात कर रहा है, तो हमारा यह राइट आंसर हो जागा, केवल दो युगमों सही सो में लेता हूंगे, ठीक है, चलिए, अगला, question number 33 से हमारा, भारत में जन जातियों के संदर में निम्न कत्रों पर विचार कर रह हैंगे, इनके संबंद में कितने हैं, जो हैं हमें सही मिलेंगे, ठीक है, तो चलिए, पहला statement देखेंगे हम, आदेवाशी वे लोग हैं, जो मूलत इस्थानानतित करशी करते हैं, यानि की practice shifting agriculture करते हैं, क्या मूलत इस्थानानतित करशी करेंगे, यह ऐसा कुछ है इनके बा दूसरा, दूसरे की हम बात करेंगे, तो जो कथन दूसरा हमारा, जन जाती समाज आम तोर पर गेरवादनासी समाजों की तोलना में, कम मात्रा में पदानुकर्म प्रदर्शित करते हैं, समाज एक पदानुकर्म, यानि शोशल हायर्गी होती नहीं, जैसे हमारे और आपकी एक सा समयती मिलेगी ठीक है तो इसमें आपको confusion नहीं होना है इसकी सिफारिसों में आदेवासी खेत्रों में क्रसी आदारेट प्रसेक्षन संस्थानों और संबंदित श्रम गहन प्रसेक्षन संस्करम उद्यों की स्थापना पर जोड़ देना सामिल था तो बिलकुल हमारा ये भी सही हो जाएगा जाकसा कमिटी के बारे हम थोड़ा सा देखेंगे तो इन्हों ने जो आदेवासी लोग थे इनकी रोजगार की इस्तिती के तहत आदेवासी खेत्रों में इन प्रसेक्षन संस्थानों की सापना की बात करी गई थी और जो श्रम गहन जो ऐसे प्रसेस इंडस्री है उसकी स्थाफना की भी सिफारिस करी गई थी तो यार निकी जो आदेवासी जो इस्थानी लोग है उनको जादा से जादा रोजगार मिल सके वो अपनी जीव का ठीक से चला सके दूसरा और तीसरा सही हो जाएंगे पहला गलत है तो केवल दो यहां पर सही होँगे राइटा कोप्षन हो जागा हमारा बी नेक्स कुश्चन देख लेते हैं मानुआदिकार के संबंदे में निमने से कौन सा कतन सही नहीं है यानि कि human right के बारे में निमने से पर अंतरराष्टी अनुबंदों को सही उतराष्ट द्वारा वर्स 1948 में अपनाया गया था ठीक है यह अगर इसका time period के हम बात करेंगे तो यह 1948 में नहीं बलकि दिसंबर 1966 में इनको अपनाया था नाके 1948 में जो ICCPR जिनको हम बोलते हैं इनको जो है अगर बात करेंगे तो समाजवाद के वारे में जो समाजवाद की जो विचार दारा है समाजवाद के बारे में उस विचार दारा के बारे में समाजका करते हैं सब लोगो समधाय की केंदरियता पर जोड देता है नहीं यह केंदरितापन नहीं बल्कि डिसेंट्रलाइजेशन पर जोड़ देता है सेंट्रलिटी पर जोड नहीं देता है बल्कि यह जो है सेंट्रलिटी पर नहीं बल्कि यह डिसेंट्रलाइजेशन पर जोड़ देता है कि ऐसा नहीं कि भाई जातर जो पूंजी है वो कुछी लोगों के पासे कट्टी हो नहीं कि decentralizedization होना चाहिए सारी जो पूंजी है संपत्ति है सारे संसादने उनका तो यह जो है हमारा centralizedization नहीं यह opposite में बोल रहा है तो दूसरा है हमारा दूसरा ही गलत होगा सी देख लेते हैं क्या कह रहा है समाजवादियों का मानना है कि समाज में वर्ग विवाजन एक तथ्यर उसलिए से सुधार योगे नहीं है बिल्कुल सही बात है वर्ग विवादन का ये लोग विरोध कर रहे होते हैं ये एक फैट है ये बोलते हैं और इसलिए जो सुधार योग नहीं है ये चीज है ठीक है समाधवाद का मानना है कि बहुते किलाबों को आवशक्ता के आदार पर वित्रत करा जाना चाहिए बिल्क के संबद में उपरोतम से कते कथम सही ये आदारत जो भेद्रवाव है उसको ठाने के लिए कौन कौन से करेमारे से brilliant अचिक प्पार अपमान के क्रत्यों को जंड़ित करनेवाले कानुनी परावधानों को मवझे तब बिल्कुल सही हो जाएगा जो SCST atrocities act है ना इतना strong act है कि अगर इस act के तहट किसी के उपर FIR हो जाती है ना भाई तो बेल लेना बहुत आसान नहीं है जवानत नहीं मिल पाती है असानी से तो यह पहला हमारा statement हो जाएगा सही दूसरा समविधान लोगसभा और राजविदान स हमें लोगसभा करेगा राजविदान सहuben लुळुए कोई प्रावधान करता है यह लोग सभा औरो में । यह दियान रखना है यहां पर कोई सीटों का जो है प्रावधान कर आ गया सी सेट लिए लए जह सीटे CJ सेर्व मिलेंगेमने ऩ क्या यह लित देख स्तन सब्स τα की बेसिस पर हम पूरे कोश्चन को जो है फसानी कोशिस करी जा रहे हैं तीसरा राज्यों को निजी सेक्षन एक संस्थानों में OBC के लिए आरक्षन देने का अधिकार शुरू करता है तो बिल्कुल सही बात है कब आता है 2005 में हमारा ये एक्ट आता है ठीक है इसकी हम बात कर रहे होंगा 2005 में ये एक्ट आएगा इसमें राज्यों को जो निजी और जो गेर साय था प्राप्त जो एजूकेशनल इंस्टूइशन है इनवे OBC के लिए जो है रिजर्विशन शुरू करे गए ठीक है तो ये हमारा जो तीसरा है ये भी तीसरा सही हो जाएगा 2005 में ये आया था इसका ध्यान रखेंगे एक औ पहनचान दुनिया वर के चिक अच्छा इनके सामने जो चीजें लिखी गई है उनके बारे में हमें बताना है ठीक है तो मतलब इनको एक तरीके से जो हमारा NCRT हो दी है ना तो NCRT में जो चीजें हमें मिलती है एक्जेक्ली जो कीवर्डस आते हैं उनकी वार्डस को हमें जो है explanation देना होता है और explanation में उनसे पूछ लिया जाता है तो एक community identity का मतलब क्या होता है दुनिया वरके जो सिख गुरु नाना की जहनती बनाते हैं बिल्कुल सही बात है हो जाएगा यानि जितने भी चाहिए दुनिया में कहीं भी सिख हैं वो सभी जो गुरु नाना की जहनती बनाएंगे ये किस्टी का example है community identity बिल्कुल सही बात है यानि कि आप चाहिए भारत में रहे हैं चाहिए आप कनडे में रहे हैं चाहिए आप पंजाब में हैं चाहिए कहीं भी रहे हैं अगर कोई व्यक्ति पंजाबी है तो वो गुरु नाना की जहनती है उसको celebrate करेगा ये एक सामधायक पैंचान है इसको एंगित करता है तो या statement हो जाएगा हमारा सही दूसरा राष्ट किस्टी इसको एंगित करेगा एक दूसरे की तलास में समान बाशा बोलने वाले लोग ठीक है एक दूसरे की तलास में शमान बाशा बोलने वाले लोग तो बिल्कुल ये भी एक राष्ट का जो है नेशन का सिंबल हो जाएगा तीसरा भारत में दो धार्मेक समूग अपने धार्मेक मदवेतों को लेकर एक दूसरे के साथ संगर्स में लगे हुए है सबसे ज़्यादा है सबसे ज़्यादा है सिख है जो सबसे लास्ट में यह कोश्शन भी आए था से इतना पूछा था इन लोग ने यह पूछा था कि अगर percentage-wise हम देखें, तो ऐसा कौन सा समधाय है, जिसमें percentage-wise सबसे ज़्यादा literacy मिलेगी, तो ध्यान रखना, जितने जैनी लोग है, जैनी लोग हमें literacy rate है, सबसे ज़्यादा पाया जाता है, आपको ये चीज ध्यान रखनी है, ठीक है, चलो, 39 देख लेंगे हम अपना अगल anonymity प्रदान करता है, जो गरीब लोगों को निमन सर्थ के काम में सनलगन होने मदद करता है, जो वे गाव में नहीं कर बाएंगा, जो कितनी practical बात कही है, ऐसे statement में, यानि कि सहरी में शित्र में अनाम है, anonymity क्या है, किसी को किसी से मतलब नहीं है, यानि कि एक काम तो छुप वहां इस गाव seem का, आपको मैं गाव में नहीं कर पाता हूं, अगार मों बढ़े चाहर में आ जाता हूं, माली जए मैं उत्तर का निवासे हूं, नीचे Бैंगलॉर में पहुंच जाता हूं, वहां तो मुझे ज़ो मन करेगा, जो मुझे ठीक लगा, वहां पर काम कर सकता तो बिलकुल पैरा statement हो जाएगा हमारा सही, दूसरा, ग्रामिविक शेत्र में नौकरियों की अनॉप चारिक प्रकरती लोकों को सही करती है, कितना संपल सा statement है, सही बात है, गाहा में नौकरी कैसी मिलेगी, आपको खेत में चलेगा, आज सीजन है, काम मिलेगा, कल नहीं है, और एकदम informal है, आज काम मिल रहा है, कोई मतलब नहीं है, कोई guarantee नहीं है, informal का मतलब ना तो आपको कोई भीमा मिलना ना कोई स्वास्ता सभधाय मिलनी, जबकि पहर में आप जाएंगे, प्रोपर आपको wages मिलेंगे, सारे इंशुरेंसेज मिलेंगे, पीएफ बगेरा मिलेगा, सारी स्वास्ता सभधाय मिलेंगे, सारी चीज़े मिलेंगे आपको वहां पर, दूसरा statement में सही हो जाएगा, तीसरा, ग्रामीड क्षेत्रों में सामाने संपत्ती संसाधनों का हास, ग्रामीड से सहरी क्षेत्रों में लोगों के प्रवास के लिए होता है, तो ग्रामीड संसाधनों है, इनकी निरनतर ग्रावट हो रही है, अब इन चीज़ों के वहां पर जिसकती से बात है, भाई गाउं में पूर्ती नहीं हो सकती, गाउं में जो संसाधनों है, उनसे पूर्ती नहीं होगी समय में, तो इससे क्या होगा, जो सहरी कारण सही हो जाएगा, तो य देखेंगे अगला कोश्यन अगर हम देख लेते हैं तो हम यहां पर पूछ रहा है कि भारत में जो है विशेश रूप से कमजोर जन जाती है समों यानि जर्ण हम बोलते हैं पीवीटीजिस ठीक है पीवीटीजिस के बारे में निमने कत्रों पर विचार करना है और कौन से इन गठती जन संक्या पीवीटीजिस इस दी निर्दारित करने के मान दंड़ों में से एक है बिल्कुल एक्जक्ली हमारा जो है यह सही हो जाएगा ठीक है तीसरा देश में अब तक पिचानवे पीवीटीजिस अध्गारिक तो पर जो है यह जो अधिसूच है तो यह बोला न तीसरा नहीं होगा तो यह खतम यह खतम यह खतम क्योंकि इनमें अवेलेवल है तो यह हो जाएगा हमारा एलमिनेशन के दौरार हम इसको कर सकते हैं ठीक है चलो next question next question देखेंगे हम अपना next question है हमारा जो है बारत में निम्न फसल देवारों पर विचार करें यानि कि देखो अतना प्यारा जो है अमारा जीवन है यह पर जो फसलों के इसाफ से भी हम लोग यह पर अपना celebration कर रहे होते हैं कि किस टाइम पर कौन सा फसल करने वाले हैं और य दूहां खाई मनाया जाता है हमारा पश्मी उड़ी सामें ठीक है और यहां पर बूच रहे हैं और पहला चल में तो पहला statement हो जाएगा हमारा गलट ठीक है दूसरे के हम बात करेंगे असम में बिस्सू मेला ठीक है तो भाई यह भी हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि करनाटक में उगादी तो बिल्कुल सही बात है हमारा जो तीसरा है यह यह योग में हमारा शही हो जाएगा यहां पर हम इसको celebrate कर रहे होते हैं तो कितने सही डंग से मेल खाते हैं केवल एक यानि कि ए ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा ठीक है चलो अगला कोश्चन हम देख लेंगे अपरbach कोश्कन हमारा हारित करांती की संदर्म निम्न कत्रों पर हमें विचार करना है भाई हरित करांती के इसे जो हम देखते हैं ऐसे बीज या ऐसे साधन हमारे पास आ गये थे कि जो हम अनाजों की खेती कर रहे थे उसमें बहुत आमुल्चुल परवरतन हुए उनका प्रोडक्शन बहुत जाला बढ़ने लग गया तो अमीर भूसवाम की तुलनामे जो छोटे सीमांत किसान थे उ दूसरा श्रेटमेंट करसी विकास की तुलनामे सामाजिक सूचकांगों की अनुपात हीन व्रद्धी यह बिल्कुल अगर डिस एप्रो डिस डिस प्रपोशनेट जो ग्रोथ है इसकी बात करे जा रही है यानि कि जिस अनुपात में ग्रोथ होनी चाहिए थी उस अनुपा अरित्करांदी का जाहतर लाव है पंजाब, हरियान, उत्तरपरिदेश इन जगेहों पर ही बिलात है यह बलत चो जन्संख्या के लिए खादिस सुरक्षा के इस तरमें व्रद्धी बिल्कुल सभी बात है जब प्रोड़्ेशन ज्यादा होगा तो नहीं ज्यादधा अवे ब्रवारत में विक Software निमजिक्क्रा एक प्राव हो थे तो बिल्कुल सही बात है हमारे चौन चाह। तो इस से एक सतएं में कि तीन और और ब्रोट का या प्लट कर से लेज़ लेते हैं है और यहां पर पूछ रहा है Central भॉक्त में से कितने को बारत में वैश्व करन का प्रभाव माना जाता है जो ग्लोबलाइजेशन है जो पूरे वर्ल्ड के साथ जो ऐकोनोमी ओपन सब के साथ हमारा जुड़ा हो गया एक्सपोर्ट इंपोर्ट बढ़ने लग गया यह सारी चीज आती है ग्लोबलाइजेशन में तो ग्लोबलाइजेशन के जो प्रभाव आते हैं विसे आप देखो कॉंसेप्च्छल कोश्चन है यह जरूरी नहीं कि प्रिदिम्स का दे रहे कोई अच्छी डिग्री करी आपको नौकरी मिली आपने गूगल वाफिस ने आपको बला लिए नौकरी करने लिए अब आप ऐसा तो यह नहीं पूरी फैमिली को आप लेके जाएंगे ज्यादा से ज्यादा कि आपनी वाइफ और आपके बच्चे होंगा आप उनको ले जा जाएगा महिला शक्तिकरन बिलकुल हुआ ना भाई आप देखेंगे 1992 से पहले कितनी महिला हैं काम करती थी फॉर्मल सेक्टर में आज देखेंगा आप NCR में हालाद देख लो बैंगलॉर में आप हालाद देख लो तो महिला है बिलकुल यह हमारा जो तीसरा स्रेटमेंट ह बैंगे तीसरा स्रेटमेंट भी गलेर सही हो जाएगा व्यश्वी करन के सारे प्रवाब माने जाएंगे और यह स्टेटमेंट हो जाएगा हमारा सी तीनों सही हो जाएगा ठीक है चलिए नेक्स्कॉशन नेक्स्स क्वेशन है हमारे यहां पर निमने फसल तो अरच्छा आरे यह क्वेशन मुझे लग रहा है यह रिपीटेड आ गया है यह जो पेज है यह पेज जो है रिपीटेड आ गया है यह पेज हमारा रिपीटेड आ गया है माफी चाहूंगा आगे लिए हम पेज पर हम मू द्रविण आंदूलन के संदर में हम बात कर लेते हैं क्या से संब्धित सारी चीजा थी इनको कुछ कूछ संब्धिन से संब्धित यह पर क्या कुछ कुछ हैं वह हो गयते हमसे दुबारा वह लग गए थे इस स्लाइड में तो माफिई चाहूंगा उसके लिए चलो परगों के एक अलग राष्ट के गठन का समर्थन करा। द्रविड अंडुलन के बारे आप में बात करूँ तो इसमें शुरुवात में एक शित्री अंडुलन था। क्यों करा जा रहा था यह आंडुलन तो जो इसका उद्देश्य था दक्षण वारत की एक विशिस्ट पेंचान की रक्षा करना था और उत्तर वारत की कते तो प्रभुत के खिलापता है आज भी आप देखेंगे जाद तर चीज़ें और नौर्थ इंडिया में सेंट्रलाइ ठीक है तो यहां पर जो पहला कथन की बात करेंगे तो इस आंडुलन ने जो है कुछ वर्गों के एक अलग राष्ट के गठन का समर्थन करा था कुछ वर्गों ने ऐसी जो हरकता करने की कोशिश करी थी लेकिन यह सीजह इतना आसान नहीं है तो यह पहला हमारा हो जाएग समर्थन मिला तो अगर हम बात करें तो फूरे दक्षन वारत को इसके प्रतनीदी के तो पर माना जाता था लेकिन अन्य आज़्यों से कम रहा इसकारण यह ज़्यादा जो गलत हो जाएगा इसके कारण इवी रामस्वामी नयकर द्वारा द्रविड कडगम यावनिए डी के पार्टी का गठन करा गया था बिल्कुल उसी टाइम का जो इतियास है हमारा इसी से संबंदित हो जाएगा ठीक है चलिए यह हो गया हमारा यहां पर गलत पूछ रहा था तो गलत हो गया हमा है तो यहां पर पूछ रहा है कितने कतन सही है इनमें से यह चीज है हमसे सिंपल सी पूछी जा रहे हैं तो देख लेते हैं पहला स्रीटमेंट देख लेंगे यह जन्गर्ण अधिन्यम 1948 के प्रावधानों के तहते इसको तयार करा आया तो भाई यह हो जाएगा हमारा गलत क्योंकि अधिन्यम 1948 नहीं बलकि जो हमारा जो नागरिकता अधिन्यम 1955 है उस एक्ट के थूँ हमने इसको तयार करा है तो पहला हो जाएगा गलत दूसरा इसे ग्रहमंतरा लेके अधिन रजिस्टरार जनरल के काराले द्वारा तयार कर आया जाता है बिल्कुल दूसरा हमार क्योंतर हो जाएगा सही तीसरा बारत के सामाने निवासी के लिए एनपीर में पंजी करान कराना वेकल पेख है तो जोस् financially के बात करें न रजू सामाने निवासी बात करें विकल नहीं बलकि टेन्आपने फिंगर्प्रेंट सांट वो लगेंगे इस सारी यह हो जाएग हमा हमारा दो इसमें से सही हो रहे हुँगे चलो देख लेते हैं कौन कौन से बारे हम सही है इसका उपयोग कारेवल के सापक्ष आर्थिक बोज को समझने के लिए तयार करा जाता है बिल्कुल सीधी सी बात है कितने लोग तो अपने आर्थिक अ कारेवल के सापक्ष आर्थिक बोज आर्थिक बोज को समझने के लिए कराया तया है यानि कि हम गर में काम करने वाले हैं उनके उपर हम लोग डिपेंडेंट है तो इसके लिए हम उसका यूज करता है पहला हो जाएगा सही बिल्कुल सही बात है हमारा almost यहीं चीज़ें आ रही हैं तो कारेवल की कई बार परिवाशा भी पूछ लिया थी तो 15-64 वर्स की आयू के जो लोग है यह स्रंबल में यह काम करने वाले जो है उसमें गिने जाएंगे ठीक है तो इस तरह हमारा यह दोनों इसके राइट आंसर हो जाएंगे तो एक कोश्चन कम हुगा है इसमें थोड़ा सा द्यान रखेंगे गलती होगी द्यान नहीं रहा स्ट्रिट में आगे एक दू कोश्चन गलत कर लेंगे दूसरी जो टेस्ट में ठीक है तो इस तरह हम 50-50 कोश्चन से हम अपने 50-50 कोश्चन के द्वारा इनको ऐसे डिसक्र प्रवाइड करा जा रहे हैं और आपको चीज़ें अगर पसंद आ रहे हैं तो प्लीज यार आप जीए सब्सक्राइब करें आपके सब्सक्राइब करें दूसरी बात टेलिग्राम को आप ज़रूर जोइन कर लें डिस्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो मैं आपको यूट्यूब पर नहीं बता पाता वहां पर मैं डिरेक्टली जल्दी यल्दी मैसेज करता रहता हूं जो भी मैसेज आपको बताने होते हैं बहुत सारे मैसेज ऐसे होते हैं जो यूट्यूब पर नहीं परदान किये जा सकते उन सार टेस्ट में ध्यान रखी जब तक साथ बनाई रखिएगा, मिलते हैं, जहन, बबाई